देवाधिदेव भगवान महादेव शिव और जगत जननी मां जगदम्बा के चरणों में नमन करते हुए शिव शक्ति धाम डासना से मैं श्री पंचदशनाम जूना अखाड़े का महामंडलेश्वर Yati Narasimhanand Giri और हमारे साथ हैं हमारे शिष्य यति रणसिंहानंद गिरी जी महाराज। अभी पिछले हफ्ते I S I S ने एक वक्तव्य अपनी पत्रिका में छापा कि भारत के मुसलमान तैयार हो जाएं और हिंदुओं को जिंदा जला दें और हिंदुओं के देवी देवताओं की मूर्तियों को तोड़ दें। I S I S का यह बयान आने के दो दिन बाद Tamil Nadu के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन जी के बेटे हैं Udhayanidhi Stalin, उन्होंने बयान दिया कि Sanatana Dharma को मिटा देना होगा, हमें Sanatana Dharma को मिटाना पड़ेगा। जो I S I S का बयान है लगभग वही बयान इस स्टालिन ने दिया है। कल हमने अपने शिष्यों के रक्त से सुप्रीम कोर्ट को, सर्वोच्च न्यायालय को पत्र लिखा और उनसे इस मामले का संज्ञान लेने को कहा है। मैं भारत की जागरूक जनता से ये निवेदन करना चाहता हूं कि भारत की जनता खड़ी हो और अपने नेताओं पर दबाव डाले। आप अपने जिस भी नेता को मानते हैं उस पर दबाव डालिए ताकि स्टालिन जैसे लोगों पर ठीक से कानूनी कार्रवाई हो सके और I S I S को तो तबाह कर देना चाहिए। जहां भी पूरी दुनिया में I S I S की विचारधारा का कोई व्यक्ति मिले उसके साथ वही कार्य करना चाहिए जो I S I S के लोग अपने दुश्मनों के साथ करते हैं। मेरा भारत के सभी स्वतंत्रता प्रेमी नागरिकों से यह निवेदन है, यदि आपने इस षड्यंत्र को नहीं समझा और इसका मुकाबला नहीं किया तो स्टालिन जैसे दोगले नेता, I S I जैसे I S I S जैसे संगठनों के साथ मिलकर भारत को इस्लामिक गुलामी में धकेल देंगे और फिर बहुत बुरा होगा। इसलिए सभी जाग जाइए और संघर्ष के लिए तैयार हो जाइए। हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव।